नमस्कार दोस्तों मेरे नावे सिभू गेप्ट अप्टी डियो चैनल से सब्सक्राइब एक नए वीडियो में दोस्तों आज के वीडियो में हम लग बात करेंगे एक बजेट PC अप्रेट गाइड के बारे में अगर आपके बास बजेट PC है ना बहुत वीक PC है पिन ट्याम य प्राइस कितने पड़ेगा उसके बारे में आज के वीडियों होना वाला है तो इस वीडियों के इंतर चलूर दिखे ठीक है तो शुरू करते हैं तो यह मान के चलते हैं आपको पीसी है ना वह मतलब आसे मालो पासल दसल पुराना PC है और उसमें आपका CPU वीक है अब कोई भी कुछ भी करें अगर आप इंटरनार इस्प्लेलर या फिक्रोम या फायर फॉक्स ब्राउजर भी चला तो भी लेक करें आप मैक्टोसर वार्ट एक्सेल पर चला तो भी करता हो गेम तो छोड़ी दो ठीक है इस टेप के PC है और आप चाहते है कि नया PC लेना न घ्राउज करें देखना होगा की आपका फ्रेशरज कार्रेश कार्ड ये से और यह क्या क्या moc जीन से मान के चलती है अपका पास एक ऐसा PC है जिसमें सब कुछ ठीक है बट आपका जो प्रोसेसर है ना वो वीक है ठीक है आपके पास मान के चलती है आपके PC में एक 710 गैफिक्सकर लगा है ठीक है GT 710 गैफिक्सकर लेकिन उसमें लगा एक code to door प्रोसेसर या i3 प्रोसेसर और वो होता है lag या अफ्रोसेसर आपको सुछ अगर आप चाहिए उसका अपड़ीडर देंगे तो ही आपका स्विक्सक्राइग हो जाएगा अच्वस्ट हो जाएं कि अब तो आपको मादरबर चेंज नहीं करना होगा नहीं आपको कोई और चीज चेंज करना होगा बस CPU निकालो और दूसरा CPU लगालो तो इसमें देखते हैं कि आपको कौन-कौन से CPU लेना चाहिए अगर आपका एक फजन का आइटी पेंटियम टैयकर प्रश्र है या से के जन कर या थाड जिनका तो उसी जर्रेशन कर आप इक p5 मतली है आई सेबन ले ली तिया आई सेट फार्स सेगंड थाड जिनका जो फ़र्शार अलग जनेरेशन का होता है वह दो जार तीनेजा चाराजार रुपए में आपको मिल जाता है मार्केट में चाहे आप तो चाइना को एसे बेगरा से मांगा चेते जैसे बैंक गूर गया वेगरा जो जनेरेशन का बज़ेशर आपके PC में है उसे जनेरेशन का लेजिए तो वह मैच हो जाएगा आपको कोई भी इस्यू नहीं होगा इसली चल जाएगा पर जन का पहले से लिए वह उसी मादरबूर्ट में उसी जनेरेशन का हायर आइसे लागा लो तो आपका प्रोब्ले सब्सक्राइब में हो जाएगा दो तीन चार अब डिवेंड करते हैं कि आपका जनेरेशन कौन से और कौन से आइसे लेती हो उसी से आपको 24000 के अंदर ही आपका प्डेट होने से PC जो है अराम से चल जाएगा ठीक कोई इस्यू नहीं होगा इसके बाद हम लोग बात करते ह कि एक बहुत जरूरी चीज़ की हो सकते हैं आपके पास CPU अच्छा हो लेकिन आप जो है इंटल का इंटलेश्टी गैफिक्स के ऊपर चला रहे थे और अभी आपको थोड़ा बहुत गेम बेकर है खलना है और नहीं होता कि अभी इसलिए उसमें नहीं होगा आपको एक अच सब्सक्राइब करना चाहिए यहां मान के चलते हैं कि आपके पीसी में ग्राइब कर नहीं है या है भी तो बहुत भी वीक है तो आपको यहां पर यह देखना पड़ेगा अब बहुत ही महांगा ग्राइब नहीं ले सकते बना आपका CPU जो है वो बॉटलनेक करेगा आपको आपको दो गएगे चाहिए कि जो ठीक ठागी हो और आपके CPU बॉटलनेक भी ना करें ऐसे में आपको दो ग्राइब का बहुत ही अच्छा परफॉर्म जेने वाला है एक गीती विप्ति टी आइए और दूसरा है जेती एक्स टेन टिप्टी टी आई जेटी एक्स टेन सब्सक्राइब नहीं चाहिए और यह दोनों काटके खासियत है कि इसमें आपको जो है एक्स्टा पावार केबल नहीं चाहिए वह चकता आपको पुराना सब्सक्राइब नहीं चाहिए और यह बहुत बजट में आता है तो आपका बजट कम है और बजट जधा है तो ले लो बहुत ही आराउंड से आपका सभी गेम जो है इसके बात कर लेते कि कुछ ऐसे लोग होती है जिनका पीसी जो है उसमें मालोग ग्राफिक्स का ठीक ठीक है मालो आपका आप पिए यह सब्सक्राइब करेंब लगा हो या फोड़ गर विकार रहें लगा हो छोगिन राइम लगा हो दिख्या पोड़ेट करना प्ट्रहीं जो एक वेक्स के आप या लोकल स्टोर पीज्टोर पिए आएट सोगवेखलाइब सब्सक्राइब ने सकती है इतना कम बैसे में आपको फोर्जी वे राम हो सिंगेल चनल पर वह चलता हो जैसे यह दूसरा फोर्जी लगाओगे तो डूवल चैनल हो जाएगा अच्छे से चलेगा तो रैम अप्डेट बहुत जड़ी होता है तो आप रैम को भी अप्रेट कर लो ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट जो कि मालो आपका पीची जो है पुराना नहीं है नया ही है बजेट वाला है बद नया है आपका राइजन भेगा गैफिक्स बाला आपका PC है उसमें आपको लाइब होता है गेम में उतना अच्छा पर्फोमेंस नहीं मिलता तो आप क्या करो आपको हो सकते हैं आप एटिरेंटे मादबर यूस करता हो या भी 450 या भी 350 जो भी यूस करता हो आप एक चीज़ कर सकते हो वह रैम को आपका जो रैम है उ उसको अबधर करो अगर 2400 मेंगर तो 3000 करो 3000 तो 32 या 3400 कर लो इससे जो है रैम का फ्रेक्वेंस सी हाई होने से राइजन का प्रेसर है ना बहुत ज़्यादा अच्छा चलता है उसका एक यू कर अंदर जो ज़िक्यू है बहुत ज़्यदा अच्छा चलता है और रैम बढ़ करेंगे तो राइजन बेसे का सिप्यू है तो वह भी आपका अच्छा पर्वेसर देने वाला है इसके बाद हम लोग बात करते हैं एक और चीज़ की यह सब होने के बात अगर आपके पास थोड़ा पैसा बसता है हाजार दो हजार रुपए तो आप एक एससटी लगा लो अच्छा है आपका बचेट हजार का है तो आप 1.8GB का लागा लो आपका बचेट का 2.4GB का एक एससटी लगालो तो उमीद करता हूँ कि ये सब चीज करने के बाद आपका PC नहीं करेगा लाग नहीं करेगा तो ये सब करने में आपको बहुत ज़्याद पैसा नहीं चाहिए अगर पो सिफ CPU अप्रेट करना तो आपको शिफ़ीवजार रूपै के अंदर आपको शिफ़ीवजार रूपै के अंदर हो जाता है आपको हो सके उतना उतना करके चाहिए एक-बानवाश अभी वैसा आप ख पैसा लगाओ बागे सीजों में पैसा लगने के कोई जुरूवत नहीं है तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो में आया होगा और अगर आपको वीडियो अच्छ लगाए तो इस वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए चैनल पे नहीं है तो चैनल के पी झाल